तस्वीरे राम नगरी अयुध्या की है जिसे अभेद के लिमें तब्दील कर दिया गया है राम मंदिर की प्राण प्रतिस्था को लेकर सिक्योर्टी इतनी टाइट कर दी गई है कि परिंदा भी पर नहीं मार पाएगा इसका अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि 22 जनवरी को राम लला की प्राण प्रतिस्था के दौरान अयुध्या में जल जमीन से लेकर आसमान तक सुरक्षा के पुक्ता इंतजाम किये गए है अजद्या 22 जन्वरी को आम जन्ता के लिए बंद रहेगी 22 जन्वरी को बिना निमंतलड वालों को भारी परेशानी हो सकती है सुरक्षा में CRPF से लेकर UP पुलिस की तैनाती की गई है भारी वाहनों की आवाजाही पर इस दिन रोक रहेगी पूरे शहर में 10,000 से ज़्यादा CCTV केमरे लगाये गए है पहली बार यहाँ चेहरे की पैचान करने वाले AI केमरे लगाये गए है राम ललागी प्राल पदिस्ठा के दोरान देश की बड़ी मशूर हस्तिया जुटेंगी इस मौके पर अयोध्य में लगबक 13,000 से ज़्यादा सुरक्षा कर्मियों का भेद सुरक्षा घेरा होगा UP ATS के कमांडो और जवारनों के साथ आर्टिफिशल इंटेलिजेंस और एंट्री डोन सिस्टेम के जरिये उसे और पुक्ता बनाया गया है इसके लिए ATS के बड़ा जथा राम नगरी पहुँच चुका है आदुनिक हधियारों से लैस कमांडो बुलेट प्रूफ मार्क्स मैन गालियों के जरिये निगरानी कर रहे है जमीन से लेकर आसमान और सर्यूंक नदी के तटो पर कड़ी नज़र रखी जा रही है सुत्रों की मायन तो IB और RAW की अधिकारियों ने भी अयुद्या में डेरा डाल रखा है कई इस तरपर सुरक्षा बंदोबस्त की समिक्षा की जा रही है OFC लिंक कैमरी भी लगाया गया है 12 एंट्री ड्रोन सिस्टम के माद्यम से रेड और यलो जोन को सुरक्षद रखा गया है 5 किलो के रेडियस में उलने वाले किसी भी ड्रोन को लोकेट कर निश्क्री किया जा सकता है अयोध्या आने वाला हर शक्स पुलिस की चौकस निगाहों में होगा जाईर है जरासा संदिक दिर दिखे नहीं कि सवालों की घेरे में इस कारक्रम का मुख्य आकर्शंग होंगे प्रधान मंतरी नरंद मोदी ऐसे में उनकी सुरक्षा का खास तोर पर बंदुबस्त किया गया है प्रधान मंत्री नरेंद मोधी की सुरक्षा में 1000 जादा जवान तैनात रहेंगे उनके सुरक्षा घेरे में 3 DIG, 17 ASP, 40 ASP, 82 DSP, 90 इंस्पेक्टर के साथ 1000 जादा कॉंस्टेबल, 4 कंपनी PC तैनात रहेंगी निगरानी के लिए 10,000 से जादा CCTV कैमरे लगाये गए हैं जिन लोगों के दुकानों और घरों के सामने CCTV कैमरे लगे हैं, उनको भी पुलिस कंट्रोल लूम से जोला गया है कारगरम के दोरान दूर दूर तक निगरानी रखने और किसी भी लॉंग रेंज अटेक को काउंटर करने के लिए स्नाइपर की भी तैनाती की गई है पुलिस के अलावा अधिकारियों की माने तो आयोध्या में माइक्रो लेवल तक सुरक्षा की तयारी है प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी, मुख्य मंतरी योगी आदितनात, RSSS प्रमुग मोहन भागवत अयोध्या में होने वाले प्रान प्रतिस्टा करके में मुख्य चेरे होंगे मौजूदा वक्त में जो भी देश का बड़ा नाम है वो इस समारों में शामिल होगा आम अंतरित महमानों के अलावा लाखों की संख्या में आम जन सर्यू किनारे बसेरा करेंगे ऐसे में कारक्रम की सुरक्षा को लेकर किसी भी तरह का कोई भिदाव नहीं किया गया है इसके लिए CRP की 6 कंपनी, PSA की 3 कंपनी, SSF की 9 कंपनी, ATS और STF की एक एक यूनिट तैनात की गई है ये सब तो 24 घंटे तैनात रहेंगी ही लेकिन बंदोबस इसके अलावा भी है 300 पुलिस कर्मी, 47 फायर सर्विस, 40 रेडियो पुलिस के जवान, 37 लोकल इंटेलिजेंस, 2 बंब स्कॉर्ट की टीम तैनात की गई है इसके अलावा राम मंदर तक जाने वाले सबी रास्तों पर पुलिस की निगरानी होगी अयोध्या रेंज के आईजी प्रबीड कुमार के मताबिक करीब 11,000 अतरिक सुरक्षबल अयोध्य में तैनात किया गया है सरी उनदी में निगरानी करने के लिए जल पुलिस को अतरिक्त हाई स्पीड बोर्ट मोहिया कराए गई है सुरक्षब एजेंसियों की नजर जमीन से लेकर आस्मान तक रहेगी इसके लिए anti-drone system और artificial intelligence से less command control system त्यार किये गया है आने जाने वालों की physical checking के अलावा उचिस तरी सुरक्षब तक्नीक का भी इस्तमाल होगा लोगों की पैचान की जाच की जाएगी इस cover को लेकर आपका क्या कहना है हमें comment करके जुरूब बता है और ऐसे ही वीडियो के लिए बने रही है न्यूज एटिन इंडिया और इसके साल